नमस्कार, प्रणाम, मैं आदित्य गर्ग, आप देख रहे हैं inkhabar. मार्च के आखिरी में एक्टिव हुआ पश्चिमी विभोग अब कमजोर पड़ गया है। इसके चलते कई दिनों से आंख मिचोली खेल रहे मौसम में भी बदलाव होने वाला है। मौसम विभाग के अनुसार अगले पाँच दिनों तक उत्तर भारत में मौसम सामान्य रहने वाला है। हालांकि महाराष्ट्र, दक्षिण भारत और पूर्वोत्तर के कुछ हिस्सों में बारिश हो सकती है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार सात अप्रैल को महाराष्ट्र, तेलंगाना और ओडिशा के कुछ हिस्सों में बारिश हो सकती है। इसके साथ ही ओडिशा और छत्तीसगढ़ में ओले भी गिरने की आशंका है। इसके अलावा अगले पाँच दिनों तक तेज बारिश की संभावना नहीं है। उत्तर भारत के अधिकांश हिस्सों में मौसम साफ होने से एक बार फिर गर्मी ने अपना रंग दिखाना शुरू कर दिया है। गुरुवार 6 अप्रैल को राजधानी दिल्ली में पारा बढ़कर 33.5 डिग्री को छू गया, जिससे लोगों को दोपहर में गर्मी का अहसास हुआ। हालांकि यह सामान्य से नीचे रहा है। वहीं न्यूनतम तापमान 17.2 डिग्री दर्ज किया गया है। राजधानी में गुरुवार को हल्के बादल रहेंगे, लेकिन अगले दो दिनों तक बारिश का कोई अनुमान नहीं है। 9 और 11 अप्रैल को हल्की बूंदाबांदी होगी, जिसके चलते गर्मी से थोड़ा राहत मिल सकती है, लेकिन ज़्यादा की उम्मीद नहीं है। स्काईमेट Weather के अनुसार गुरुवार को दिल्ली के कुछ इलाकों के साथ ही तेलंगाना, छत्तीसगढ़, तमिलनाडु, केरल, महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश के तटीय इलाकों में हल्की बारिश हुई। साथ ही बीते 24 घंटे में असम, सिक्किम और हिमालय क्षेत्र में हल्की से मध्यम बारिश हुई। इन्हीं तरहों की तमाम खबरों के साथ बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए inkhabar.